लीजिए सुनिए मुंशी प्रेमचंद के लिखे उपन्यास, सेवा सदन के पचासवें भाग को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। सदन सिंह का विवाह संस्कार हो गया। झोंपड़ा खूब सजाया गया था। वही मंडप का काम दे रहा था, लेकिन कोई भीड़ भाड़ न थी। पद्म सिंह उस दिन घर चले गए और मदन सिंह से सब समाचार कहा। वो ये सुनते ही आग हो गए, बोले, मैं उस छोकरे का सिर काट लूँगा। वो अपने को समझता क्या है? भाभी ने कहा, मैं आज ही जाती हूँ, उसे समझाकर अपने साथ लेवा लाऊँगी। अभी नादान लड़का है, उस कुटनी सुमन की बातों में आ गया है। मेरा कहना वो कभी न टालेगा। लेकिन मदन सिंह ने भामा को डांटा और धमका कर कहा, अगर तुमने उधर जाने का नाम लिया तो मैं अपना और तुम्हारा गला एक साथ घोंट दूँगा। वो आग में कूदता है, कूदने दो। ऐसा दूध पीता नादान बच्चा नहीं है, ये सब उसकी जिद है। बच्चों को भीख मंगाकर न छोड़ूं तो कहना। सोचते होंगे दादा मर जाएँगे तो आनंद करूँगा। मुँह धो रखें। ये कोई मौरूसी जायदाद नहीं है, ये मेरी अपनी कमाई है। सबकी सब कृष्णार्पण कर दूँगा। एक फूटी कौड़ी तो मिलेगी नहीं। गाँव में चारों ओर बदकहाव होने लगा। लाला बैजनाथ को निश्चय हो गया कि संसार से धर्म उठ गया। जब लोग ऐसे ऐसे नीच कर्म करने लगे तो धर्म कहाँ रहा? ना हुई नवाबी, नहीं तो आज बच्चों की धज्जियाँ उड़ जाती। अब देखें कौन मुँह लेकर गाँव में आते हैं। पद्म सिंह रात को बहुत देर तक भाई के साथ बैठे रहे, लेकिन ज्यों ही वो सदन का कुछ ज़िक्र छेड़ते, मदन सिंह उनकी ओर ऐसी आग्नेय दृष्टि से देखते कि उन्हें बोलने की हिम्मत न पड़ती। अंत में जब वो सोने चले तो पद्म सिंह ने हताश होकर कहा, भैया, सदन आपसे अलग रहे, तब भी आपका लड़का ही कहलाएगा। वो जो कुछ नेक बद करेगा, उसकी बदनामी हम सब पर आएगी। जो लोग इस अवस्था को भली भांति जानते हैं, वो चाहे हम लोगों को निर्दोष समझें, लेकिन जनता सदन में और हम में कोई भेद नहीं कर सकती। तो इससे क्या फ़ायदा कि सांप भी मरे और लाठी भी टूट जाए? एक और दो बुराइयाँ हैं, बदनामी भी होती है और लड़का भी हाथ से जाता है। दूसरी ओर एक ही बुराई है, बदनामी होगी लेकिन लड़का अपने हाथ में रहेगा। इसलिए मुझे तो यही उचित जान पड़ता है कि हम लोग सदन को समझाएँ, और यदि वो किसी तरह न माने तो। मदन सिंह ने बात काट कर कहा तो उस चुड़ैल से उसका विवाह ठान दें। क्यों? यही ना कहना चाहते हो? ये मुझसे ना होगा, एक बार नहीं, हज़ार बार नहीं। ये कहकर वो चुप हो गए। एक क्षण के बाद पद्म सिंह को लांछित कर बोले, आश्चर्य ये है कि ये सब तुम्हारे सामने हुआ और तुम्हें जरा भी खबर न हुई। उसने नाव झोंपड़ा बनाया, दोनों चुड़ैलों से साठ गांठ की और तुम आँखें बंद किए बैठे रहे। मैंने तो उसे तुम्हारे ही भरोसे भेजा था। ये क्या जानता था कि तुम कान में तेल डाले बैठे रहते हो?
अगर तुमने जरा भी चतुराई से काम लिया होता तो ये नौबत ना आती। तुमने इन बातों की सूचना तक मुझे न दी, नहीं तो मैं स्वयं जाकर उसे किसी उपाय से बचा लाता। अब जब सारी गोटियाँ पिट गईं, सारा खेल बिगड़ गया तो चले हो वहाँ से मुझसे सलाह करने। मैं साफ़ साफ़ कहता हूँ कि तुम्हारी आनाकानी से मुझे तुम्हारे ऊपर भी संदेह होता है। तुमने जानबूझकर उसे आग में गिरने दिया। मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुराइयाँ की थी, उनका तुमने बदला लिया। खैर, कल प्रातःकाल एक दानपत्र लिख दो। तीन पाई जो मौरूसी ज़मीन है, उसे छोड़कर मैं अपनी सब जायदाद कृष्णा अर्पण करता हूँ। यहाँ न लिख सको तो वहाँ से लिखकर भेज देना। मैं दस्तखत कर दूँगा और उसकी रजिस्ट्री हो जाएगी। ये कहकर मदन सिंह सोने चले गए। लेकिन पद्म सिंह के मर्म स्थान पर ऐसा वार कर गए कि वो रात भर तड़पते रहे। जिस अपराध से बचने के लिए उन्होंने अपने सिद्धांतों की भी परवाह न की और अपने सहवर्गियों में बदनाम हुए, वो अपराध लग ही गया। इतना ही नहीं, भाई के हृदय में उनकी ओर से मैल पड़ गई। अब उन्हें अपनी भूल दिखाई दे रही थी। निस्संदेह अगर उन्होंने बुद्धिमानी से काम लिया होता तो ये नौबत न आती। लेकिन इस वेदना में इस विचार से कुछ संतोष होता था कि जो कुछ हुआ सो हुआ। एक अबला का उद्धार तो हो गया। प्रातःकाल जब वो घर से चलने लगे तो भामा रोती हुई आई और बोली, भैया, इनका हठ तो देख रहे हो, लड़के की जान लेने पर उतारू है, लेकिन तुम जरा सोच समझकर काम करना। भूल चूक तो बड़ों बड़ों से हो जाती है। वो बेचारा तो अभी नादान लड़का है, तुम उसकी ओर से मन न मैला करना। उसे किसी की टेढ़ी निगाह भी सहन नहीं है। ऐसा ना हो कहीं देश विदेश की राह ले। मैं तो कहीं की ना रहूँ, उसकी सुध लेते रहना, खाने पीने की तकलीफ़ न होने पाए। यहाँ रहता था तो एक भैंस का दूध पी जाता था, उसे दाल में घी अच्छा नहीं लगता, लेकिन मैं उससे छिपाकर लौंदे के लौंदे दाल में डाल देती थी। अब इतना सेवा जतन कौन करेगा? न जाने बेचारा कैसा होगा। यहाँ घर पर कोई खाने वाला नहीं, वहाँ वो इन चीज़ों के लिए तरसता होगा। क्यों भैया, कि अपने हाथ से नाव चलाता है? पद्म सिंह, नहीं, दो मल्लाह रख लिए। भामा, तब भी दिन भर दौड़ धूप तो करनी ही पड़ती होगी। मजूर बिना देखे भाले थोड़े ही काम करते हैं। मेरा तो यहाँ कुछ बस नहीं है, उसे तुम्हें सौंपती हूँ। उसे अनाथ समझकर खोज खबर लेते रहना। मेरा रोआ रोआ तुम्हें आशीर्वाद देगा। अब की कार्तिक स्नान में मैं उसे ज़रूर देखने जाऊँगी। कह देना, तुम्हारी अम्मा तुम्हें बहुत याद करती थी, बहुत रोती थी। ये सुनकर उसे ढांढस हो जाएगा। उसका जी बड़ा कच्चा है, मुझे याद करके रोज रोता होगा। ये थोड़े से रुपए हैं, लेते जाओ, उसके पास भिजवा देना।
पद्म सिंह, इसकी क्या ज़रूरत है? मैं तो वहाँ हूँ ही, मेरे देखते उसे किसी बात की तकलीफ़ ना होने पाएगी। भामा, नहीं भैया, लेते जाओ, क्या हुआ? इस हांडी में थोड़ा सा घी है, ये भी भिजवा देना। बाजारू घी घर के घी को कहाँ पाता है? ना वो सुगंध है, ना वो स्वाद। उसे अमावट की चटनी बहुत अच्छी लगती है। मैं थोड़ी सी अमावट भी रखे देती हूँ। मीठे मीठे आम चुनकर रस निकाला था। समझाकर कह देना, बेटा कोई चिंता मत करो। जब तक तुम्हारी माँ जीती है, तुमको कोई कष्ट न होने पाएगा। मेरे तो वही एक अंधे की लकड़ी है। अच्छा है तो बुरा है तो अपना ही है। संसार की लाज से आँखों से चाहे दूर कर दूँ, लेकिन मन से थोड़ी ही दूर कर सकती हूँ। अभी आप सुन रहे थे मुंशी प्रेमचंद के लिखे उपन्यास, सेवा सदन के पचासवें भाग को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।